हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं दिपिका आज आपको सिखाऊंगी कि लोबिया कैसे बनाते हैं लोबिया बनाने के लिए हमें चाहिए तीन से चार प्यास, बारीक कटी हुए द्रख, दस से बारा लसन गीकलिया, हरी मिर्च, तीन से चार टमाटर और लोबिया और याद रहें लोबिया को हम चार से पाँच गंटे पहले ही बिगो कर रख दें कुकर में थोड़ा सा घी लें उसमें प्यास, अद्रक और लसन को डाल दें और अच्छी तरह से सब चीजों को घूमाएं हमें सब चीजों को तब तक अच्छी तरह से घूमाना है जब तक हमारे प्यास गोल्डन ब्राउन ना हो जाएं अब हम इसमें वन फोर स्पून दे की मिर्च टालेंगे और अच्छी तरह से मिलाएंगे अब हम कटे हुए टमाटर और एक कटी हुए हरी मिर्च टालेंगे और फिर से अच्छी तरह से मिलाएंगे नमक डालेंगे आदा ग्लास पानी डालेंगे और मिलाएंगे अब हम कुकर का ढखकन बंद करकर दो सीटी लगवाएंगे ताकि हमारे टमाटर अच्छी तरह से गल जाएं यह देखिए अब हमारे टमाटर अच्छी तरह से गल गए हैं ग्रेवी को ठंडा करके पीसेंगे ये देखिए अब हमारी gravy अच्छी तरह बन गई है अब इसमें हम 1 फोट स्पून सूखा धनिया डालेंगे दो तेज पत्ते डालेंगे और अच्छी तरह पकने देंगे ये देखिए अब हमारी gravy का color change हो गया है अब हम इसमें lovya डालेंगे और ग्रेवी के साथ लोबिया को अच्छे तरह से मिला कर भूनेंगे दो तिन चार मिनट तक भूनने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे तरह से मिक्स करेंगे उपर से हम कसूरी मेथी डालेंगे और कसूरी मेथी को पानी के साथ मिक्स करेंगे कुकर का ढखकन लगा देंगे और 6-7 सीटी बजवाएंगे यह देखिए अब हमारे लोबिया अल्मूस्त तयार हो गए हैं उपर से धनिया पत्ती डालका सर्फ करेंगे यह देखिए हमारे यम्मी अंड टेस्टी लोबिया त्यार हो गया है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली सबी वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहें थैंक यू प्रिखिकेशन्स झाल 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 झाल